तो बूरिंग दोस्तों हम बहुंचे के अडामनेगर अपने ताउ ताइगी घर पहुंच हम कर गए तो तो बहुंच हम कली गएते हैं कल सफर में बहुत तक चुके थे तो कल कुछ खास वीडियो बाकि आज हम जाएंगे घर्जिया मंजिर और तो तेल लोकेशन पर तो वहां की वीडियो दिकाते हैं आपको बाकि अपनी ताई से बनाएं तो उट देर में ताई दी ताओ और बच तो अपनी ताई जी से तो बिलाता हैं अपनी ताई जी से रामदगा वली ताई जी और ये हैं हमारे रामनगरवाले द्यिन् करते है हैं ये हैं ये हमारे रामनगरवाले आप जी से भी जैके भी बच्चों से मिलाएंगे आखो और यहां तरडू ना जपशा है ऑंड और जैसे ही हागई आपने जानने सरुआओ दभनी के सरुआओ पुरिए जै मादा भी अजै मेरे अजै मेरे के अजै टिया पुराना पुल लिएICA कि पोसी नदी कि मैडम को बाल उड़ जूगे हमारी सफारी के सवारी के सब्सक्राइब तो दोस्तों आपको कुछ इंफ्रोमेशन देता हूं मैं जैसे कि मादा तेन दुआ आदम खोर होगे थी इसने दो लोग और कुछ पालतुजनवरों को मार दिया था फिर उससे फोरेश्गार्ड वालों ने गोली मार दी गई थी यह जूर और जो यह बाग आप देख रहे हैं इसकी नेचरल दैथ हुई थी उसके बाद इसको यहां लाए गया है कुछ जनवरों की नेचरल दैथ होती है और कुछ आदम घोर हो जाते हैं इसलिए उनमार दिया अगया है इसके वह मौक तैसे वही ति में रखमा दीगए है कि अगधर में मारा कि यह बाग हाती केसा लाइड में मारा गया था और जैसा कि इसमें लखा हुआ है कि यह लडाई पूरी राच चली थी हाथी ने इसे कुचल केला दिया था 1977 में यह मादाबाग फोरेस्ट काड़ वालों को मरी हुई भी ली थी और जब इसकी जाच कींगे तो मालूम पड़ा कि इसकी जो मौत हुई थी वो निमोनिया के गरण हुई थी 1982 में अच्छे में इंडे की बच्चे को मार था तो इसे गोली मारती गई थी पहाड में ऐसा देखा था है कि जन्वर आदंपूर के अपर और सब्सक्राइब हुचाते तो हमारे यह फोरेस्ट काड़ होते ही और इस काड़ पर इने मार देते हैं तो यह आदंपूर हो रहे हैं असलिए किसको फालिया है ने यह यह वारे कौंग दी रहे है और यह हमारे सुमित भाई हमारे आज के गाईड हमारे काउजी के बड़े लड़के है आप सुमित भाई मताया तो अब आम जा रहे हैं घरजय मंदिर के बागे हिस्ट्री भाई मताएंगे वही पहुँचके चाल है नहीं आप ही है परकाbnवा करें अब भात में आवाज निखा लो फेर वली और फेर वाली जुखार लो निखाम ले की डिखा से लो ममी के परमयस पे ये का वाज जब बाद का सकता है पार पारी पें जब जब है? जब जब इस तो जब समारी में अब मोट तो अब हम आचके हैं गर्जिया मा के मंदिर में उत्राखंट के लोग पर ये मंदिरों में से एक मंदिर गर्जिया मा का भी है मा का मंदिर कोसी नदीद में इस्तित है और गर्जिया मा है यह एक टीले पे इस्तित है और ऐसा कहा जाता है कि ये टीला बहकर आया था नदीवे गर्जिया राज हिमाले की पुत्री होने के कारण ये गर्जिया या गर्जिया के नाम से पुकारा जाता है तो आप लोग भी दर्शन कीजिये हमारे साथ और उत्राखंड में आईए रामनगर में सित्थाय गर्जय मा का मंदिर दर्शन कीजिये मा के और दोस्तों हमारे इतने सा वेपट्स के लिए प्लीज द्रावत परिवार को सब्सक्राइब कीजिये लाइक कीजिये और सेर कीजिये अपने फ्रेंड्स के साथ जयमातादी हम पहुँच चुके हैं सितामनी मंदिर हम पहुचके हैं सितामनी मंदिर में कहा जाता है कि सितामा लफकुस के साथ यहीं रही थी और जो आप ये तीन स्रोथ देख रहे हैं पानी के ये नेच्रूल है और ये काफी प्राचिन टाइम से यहां पे हैं जब से सितामा आ जाती थी जब से सितामा जाती थी तो इनको यहीं लाता है अच्छा आप यहां पानी के पूछों दीश है तो रामनेगर आए तो यहां भी जुरूर आए एक बड़ आए पानी के लैदान के ऑले पे जुर का खच्छा जुर थी जतामा ज़ाना जवीं टाता है यहां वहां यहां यहां जवीं है से अजए के एितना के लो कि दो यहां प्राचिन अग्ड़ सिता भी यह लव कुछ कसा आते हैं आप में आप में तो यह जंग लों के बीच ओ बीच फोड़क निकरो अच्छा लगा बहुत यहां आखी दर्सुंद होगे शिता माता के लपोस्ट वान की मुदेवाबदी याद पाजा होई दोस्तों रामभक्त हनुमान जी की किस्से तो बहुत हैं उनमें से एक किस्सान आपके साथ सेयर करता हूँ जब पवन पूत्र ने देखी माता जीवन से रूठी रूठी होद्रविड गिराली सियक निकट आधार रूप में अंगूठी अंगूठी का अंधियारे में जैसे सैसा हुआ उजियारा हर ने को सोब जो तर्व सोब में दे दिया वान्चित अंगारा अंगारा इतना सीतल और इतना प्यारा नहीं यहां तो और है कुछ है हो लिखा हुआ राम नाम देखा जो अंगूठी पे तो पड़ गई वैद ही बड़ी उलजन में सोचने लगी के ये अंगूठी उनकी है जिने जीत नहीं सकता है कोई त्रववन में हरस से भर गया हृदय विसाल से छल छल कर उठे अस्कनयन में बार बार मुद्रिका को मस्तक से सपर्स करे प्रभ को पड़ाम किया मन ही मन में जैसराम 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 हम जैसराम जाल हम झान